Hello students, आज के इस वीडियो में magnetic effect of electric current के अंतर्गत बहुत सारे रूल्स आते हैं। जैसे कि आप समझें कि right hand rule, left hand rule, screw rule, इन सारे रूल्स में बच्चे अक्सर कंफ्यूज्ड हो जाते हैं। तो मैं इस वीडियो में जो मेरा जो टॉपिक है इसी रूल्स से रिलेटेड है और मैं इस वीडियो में पूरी कोशिश करता हूं कि आपका डाउट्स, आपका कंफ्यूजन इस रूल से रिलेटेड मैं दूर कर दूं। तो इसके लिए आप इंटायर वीडियो को अच्छी तरह से देखें। तो आइए स्टूडेंट्स कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर इस जो magnetic effect of electric current related rules है उसमें पहले जानते हैं कि कौन कौन से रूल्स प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि एक रूल्स है एम्पियर फ्लो रूल, दूसरा है right hand thumb rule, third है Maxwell right hand screw rule, fourth है right hand palm rule first, next है right hand palm rule second and sixth है Fleming left hand rule. तो देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर 6 रूल्स हैं, 6 रूल्स हैं, और जो रूल्स अक्सर प्रयोग किए जाते हैं इस टॉपिक के अंतर्गत, कौन कौन से हैं वो? पहला है एम्पियर्स फ्लो रूल, दूसरा है राइट हैंड थंब रूल, तीसरा है Maxwell's right hand screw rule, fourth है राइट हैंड पाम रूल 1 यानी कि फर्स्ट, एंड सेकंड है right hand palm rule second, and sixth है Fleming left hand rule. तो ध्यान दें कि ये जो सिक्स रूल्स हैं, इसमें जो शुरू के जो चार हैं ये मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन को बताते हैं, ठीक है ना। और जो ये दो रूल हैं, ये दो रूल लॉरेंज फोर्स या इसको हम मैग्नेटिक फोर्स भी कहते हैं, acted on a current carrying conductor direction को बताते हैं। इसके direction of Lorentz force acted on a current carrying conductor. मतलब इन छह रूल में से जो चार रूल हैं वो बताते हैं कि किसी भी इलेक्ट्रिक करंट के कारण जो जनरेट होता है मैग्नेटिक फील्ड, हम जानते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, तो इसलिए हमको इसका डायरेक्शन भी पता करना है। तो जो फोर रूल्स हैं ये मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को बताने में मेरी मदद करते हैं, जबकि ये जो लास्ट का जो दो रूल है, right hand palm rule second and Fleming left hand rule, ये हमारी मदद करता है कि अगर किसी भी कंडक्टर में करंट फ्लो हो रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक करंट जिस डायरेक्शन में जा रहा है, तो उसके कारण जो उस कंडक्टर पर फोर्स अप्लाइड होता है, उस पर जो फोर्स एक्ट करता है, जिसको कि हम मैग्नेटिक फोर्स या फिर लॉरेंज फोर्स कहते हैं, उस फोर्स का डायरेक्शन क्या है। तो इस दो से फोर्स का डायरेक्शन पता करते हैं और इन चारों से हम मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं वन बाय वन करके। देखिए स्टूडेंट्स, शुरुआत हम करते हैं एम्पियर्स फ्लो रूल से। देखिए स्टूडेंट्स, एक बात आप को अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि इन चार रूल में से सबका पर्पस एक ही है। सब जो आप किसी भी रूल को, आप पहले सब रूल्स को अच्छे से समझिए और अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी रूल को अप्लाई कीजिए, रिजल्ट आपका वही आने वाला, रिजल्ट आपका सेम आने वाला, रिजल्ट में कोई वेरिएशन नहीं होने वाला है। तो ये सारे रूल्स वो आपके लिए हैं कि आप अपने कंफर्ट के हिसाब से जिस किसी भी रूल को यूज कीजिए, वो सारे रूल्स में किसी तरह का कंट्राडिक्शन नहीं है। तो चलिए, अगर एम्पियर्स फ्लो रूल की बात करें तो ये रूल हमें ये बताता है कि मान लीजिए कि किसी भी कंडक्टर में अगर करंट फ्लो हो रहा है, मान लीजिए कि ये I ampere का करंट फ्लो हो रहा है, और अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो आप इसको ऐसे समझें कि ये जो डायरेक्शन है ये है ईस्ट, ये जो डायरेक्शन है ये है वेस्ट, ये जो डायरेक्शन है ये है नॉर्थ और ये डायरेक्शन है साउथ। तो मान लीजिए कि इलेक्ट्रिक करंट वेस्ट से ईस्ट की तरफ फ्लो हो रहा है और कोई आदमी इस तरह से लेटा हुआ है या लेट के तैर रहा है, लेट कर तैर रहा है, वो किस तरह से तैर रहा है? वो इस तरह से तैर रहा है कि जो उसका जो फेस है वो ऊपर की तरफ है, पीठ के बल वो उस पे है और उसका जो हाथ है वो इस तरह से है, यानी कि करंट उसके पैर से होकर उसके सर से निकल रही है। ये आप एक इस तरह का समझें कि वो जो इस तरह से लेटा हुआ है कि करंट उसके पैर से इन करके उसके सर से होकर निकल रहा है। ठीक है, तो कुछ व्यक्ति जो है वो पर्सन इस तरह से लेटा हुआ है, तैर रहा है करंट के डायरेक्शन में उस तरह से, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं एम्पियर्स फ्लो रूल या एम्पियर्स रूल ऑफ फ्लो। तो ऐसी स्थिति में अगर हम यहां पर एक मैग्नेटिक नीडल को रखते हैं, अगर ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ है, ये साउथ, ठीक है, तो ये नॉर्थ जो मैग्नेटिक नीडल है उसको अपनी तरफ डिफ्लेक्ट कर लेगा, अपनी तरफ खींच लेगा, अपनी तरफ आकर्षित करेगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि उस व्यक्ति का जो बायां हाथ है, लेफ्ट हैंड है, वो साउथ पोल की तरह बिहेव करता है और जो राइट हैंड है उसका वो नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है। बात समझ रहे हैं कि अगर करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है और जो पर्सन है वो इस तरह से लेटा हुआ तैर रहा है कि उसका जो चेहरा है वो मैग्नेटिक नीडल को देख रहा है, ऐसा नहीं कि पेट के बल लेटा हुआ है, यानी कि उसकी आंखें उस मैग्नेटिक नीडल को जो पास रखी हुई है उसको वो देख पा रहा है और करंट जो है उसके पैर से गुजरता हुआ उसके सर से निकल रहा है। तो ऐसी स्थिति में जो उस व्यक्ति का जो बायां हाथ होगा, लेफ्ट हैंड होगा, वो बिहेव करेगा साउथ पोल की तरह और जो उसका राइट हैंड होगा वो बिहेव करेगा नॉर्थ पोल की तरह। इसका प्रमाण हमें इस बात से मिलेगा कि अगर उसके बाईं हाथ की तरफ अगर हम किसी मैग्नेटिक नीडल को प्लेस करते हैं तो जो उसका नॉर्थ पोल है वो उसके बाएं हाथ की तरफ डिफ्लेक्टेड हो जाएगा, विक्षेपित हो जाएगी। क्लियर है? तो बस समान इसी बात यही है एम्पियर्स फ्लो रूल, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी अब इसमें। नेक्स्ट रूल को देखते हैं। नेक्स्ट रूल है राइट हैंड थंब रूल। देखिए सब बात एक ही है, किसी भी रूल को अप्लाई तो बात एक ही है, अप्लाई करेंगे। राइट हैंड थंब रूल मतलब ये है कि अगर किसी भी वायर को अगर हम इस तरह से पकड़ें कि मेरा जो अंगूठा है राइट हैंड का, वो अगर डायरेक्शन ऑफ करंट को डायरेक्ट करता है, उसको इंडिकेट करता है, तो जो ये उंगलियां जब हम इसको इस तरह से मोड़ेंगे तो ये जो उंगलियों को जो हम इसको इस तरह से जो किए, कर्ल जो किए, ये बताएगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को। देख रहे हैं इस तरह से, इस तरह से। यहाँ पर यह है कि अंगूठा जो है, राइट हैंड का जो अंगूठा है, राइट हैंड जो थंब है, वो पॉइंट करेगा, पॉइंट्स इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। तो जो कर्ल है, कर्ल ऑफ फिंगर्स, ये इंडिकेट मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है ना। तो यहां क्या है कि राइट हैंड थंब रूल हमें यह बताता है कि अगर दाएं हाथ का अंगूठा करंट को पॉइंट करता है, इलेक्ट्रिक करंट को पॉइंट करता है, तो जो कर्ल ऑफ फिंगर्स है वो पॉइंट आउट करेगा, वो इंडिकेट करेगा मैग्नेटिक फील्ड। क्लियर? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहां है ये Maxwell right hand screw rule. देखिए यहां क्या बात है, आपने स्क्रू देखा होगा, you might have seen the screw. Screw क्या है कि किसी भी चीज में जो हम टाइट करते हैं इस तरह से या फिर उसको ढीला करते हैं, तो आप देखिएगा कि अगर आप उसको इस तरह से, यानी कि अगर आप उसको क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं स्क्रू को, तो वो टाइट होता है, यानी अंदर की ओर जाता है। अगर आप उसको एंटी क्लॉकवाइज, देखिए आप क्लॉकवाइज अगर हम मूव करते हैं तो वो अंदर की ओर जाता है, और जब उसको हम एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं तो वो बाहर की ओर होता है। इसका मतलब अगर हम क्लॉकवाइज करते हैं तो वो टाइट होता है, और अगर उससे हमको ढीला करना होता है तो उसको हम एंटी क्लॉकवाइज मूव कराते हैं, ठीक, रोटेट करते हैं। तो यहाँ पर राइट हैंड एक स्क्रू मान लीजिए, और रूल क्या है कि अगर हम इसको रोटेट कर रहे हैं क्लॉकवाइज तो ये अंदर की ओर जा रहा है, तो करंट का डायरेक्शन उसकी दिशा में मानी जाएगी, उसके नोक जिस दिशा में जा रही है, तो नोक किधर जा रही है, भीतर की तरफ, तो उस दिशा में। तो जो अंगूठे का जो डायरेक्शन होगा, अंगूठे का जो मूवमेंट होगा, वो होगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का जो डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन को बताएगा। देखिए इसमें अभी मुख्य यही बात है, जैसे मान लीजिए कि आप ये स्क्रू है, ठीक है, आप मानिए कि ये स्क्रू है, यहाँ पर ये स्क्रू है, इस तरह का पेंच है और इसमें इस तरह का खांचा बना हुआ है। आप इसको टाइट करते हैं तो ये जा रहा है इस डायरेक्शन में, मान लीजिए ये करंट का डायरेक्शन है, ठीक है। और इसको जब हम इस तरह से क्लॉकवाइज करते हैं, क्लॉकवाइज, तो ये कुछ इस तरफ जाएगा। तो ध्यान दीजिए इसको जरा सा, मान लीजिए कि ये इस तरह से हमेशा देखिए, इस तरह से हमेशा देखिए, ऐसे मूव कर रहे हैं, देखिए ध्यान से देखिए, ऐसे है, ऐसे मूव कर रहे हैं। तो क्या देख रहे हैं, यहां से निकल रहा है और यहां पर एंटर कर रहा है, मतलब यहां से बाहर की ओर, आप ध्यान दीजिए, यहां से बाहर की ओर और इधर भीतर की ओर, यानी कि इधर से निकल रहा है, इधर इन कर रहा है। तो जो जिस तरफ से आउटवर्ड डायरेक्शन को हम डॉट से बताते हैं, तो ये हुआ डॉट और ये हुआ क्रॉस, मतलब यहां से आउटवर्ड, आउटवर्ड और ये हुआ इनवर्ड, इनवर्ड। और हमें पता है कि आउटवर्ड को हम नॉर्थ पोल की तरह इसको नॉर्थ पोल कंसीडर करते हैं और क्रॉस को हम साउथ पोल कंसीडर करते हैं। तो देखिए नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जो है फील्ड लाइन्स जाता है इस तरह से। तो यहाँ पर ये क्या है कि जब हम इस तरह से स्क्रू को मूव करते, स्क्रू को रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज, तो एक तरफ नॉर्थ पोल, एक तरफ साउथ पोल, ठीक है। तो करंट का डायरेक्शन भी कुछ इस तरह से। अब मान लीजिए, देखिए इसको हम इस पे अप्लाई करते हैं, सपोज करिए कि करंट इधर जा रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हम स्क्रू को टाइट ऐसे कर रहे हैं, इस तरह से कर रहे हैं। तो देखिए आप यहां पर ऐसे कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है यहां पे? यहां पे ये हो रहा है डॉट और यहां पे हो रहा है ये क्रॉस। तो ये हुआ नॉर्थ पोल आउटवर्ड और ये हुआ इनवर्ड साउथ पोल। तो देखिए यहां पर इस Maxwell right hand screw rule को एम्पियर्स के फ्लो रूल से हम कंपेयर कर रहे हैं, तो रिजल्ट तो हम सेम पा रहे हैं, रिजल्ट में कोई वेरिएशन नहीं है। इसलिए ये जितने भी रूल्स हैं सबका रिक्वायर्ड पर्पस एक ही है, उसमें किसी तरह का कंट्राडिक्शन नहीं है। इस बात को मैं पुनः दोहराता हूं। इसलिए आप हर एक रूल को अच्छे से समझें और अप्लाई करके खुद देखें। जब भी आप पढ़ाई करें तो किसी भी एक तरह से दूसरे तरह से अप्लाई करें कि क्या कोई कंट्राडिक्शन भी अराइज होता है या नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है राइट हैंड पाम रूल। देखिए राइट हैंड पाम रूल 1, इसको हम पॉइंट डायरेक्टिव भी कह सकते हैं, डायरेक्टिव रूल भी कह सकते हैं इसको। ऐसा क्यों कहते हैं पॉइंट डायरेक्टिव रूल? ऐसा इसलिए कहते हैं कि ये किसी एक पॉइंट पर बताता है कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, उसके लिए एक पॉइंट का कंसिडरेशन आवश्यक होता है। ठीक है, अब मान लीजिए कि आपका करंट, सपोज करिए कि इस डायरेक्शन में करंट जा रहा है और आपको पता करना है कि इस पॉइंट P पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा। तो इसके लिए अब आपके लिए ये उपयोगी है right hand palm rule first. क्या है ये देखिए, यहां पर हम करते क्या है, करंट को डायरेक्टेड करने के लिए ये मेरा ये जो अंगूठा है आप देख रहे हैं करंट के डायरेक्शन में, और उंगलियों को उस तरफ रखते हैं जहां पर हमको मैग्नेटिक फील्ड पता करना है, उसका डायरेक्शन पता करना है। तो P point की तरफ ये है और ये आप देख रहे हैं उंगलियां हैं इस तरह से। तो क्या देख रहे हैं, ये जो हथेली है, हथेली को अगर हम हथेली से किसी चीज को पुश करें तो किधर करेंगे, इधर करेंगे, बाहर की ओर करेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब है ये आउटवर्ड डायरेक्शन में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा ये होगा डॉट, यानी कि बाहर की ओर। क्लियर है ना? चलिए, अगर हम इसी रूल को इधर इस तरह से अप्लाई करें, देखिए अंगूठे के डायरेक्शन में करंट, और यहां सपोज करिए कि कोई पॉइंट है Q, यहां कोई पॉइंट है Q, तो इस Q में क्या होगा, देखिए करंट का डायरेक्शन ये Q की तरफ डायरेक्ट कर रहे हैं, पॉइंट कर रहे हैं, पॉइंट, तो क्या होगा, यहां पर आप देख रहे हैं कि जो हथेली है ये भीतर की तरफ पुश कर रहा है इस तरह से। ठीक है, तो इसके लिए हम क्रॉस का साइन देते हैं, तो ये हुआ क्रॉस, तो ये हुआ डॉट, ये क्रॉस, ये आउटवर्ड, ये इनवर्ड, यानी कि ये होगा नॉर्थ, ये होगा साउथ, इस तरह से ये नॉर्थ से निकल के साउथ में इंटर कर रहा है, बात वही आई। ठीक है ना। तो ये जो चार रूल है ये हमें बताता है कि magnetic field lines को पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, और किसी भी पॉइंट पर अगर हमको निकालना हो तो जो टेंजेंशियल है उससे हम उसको पता कर लेते हैं, एक टेंजेंट से पता कर लेते हैं कि वो मैग्नेटिक डायरेक्शन क्या है, पता है। तो ये चारों रूल हमको ये बताता है कि अगर इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है तो उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है और उसका डायरेक्शन क्या होगा। अब ये जो बाकी के दो रूल हैं, ये दो रूल हमें क्या बताते हैं, तो देखिए इसको इरेज करते हैं स्टूडेंट्स।
इसमें एक है राइट हैंड पाम रूल और दूसरा है Fleming left hand rule. बहुत सिंपल है। ये हमें ये बताता है कि अगर ये एक वायर है, इसमें करंट पास हो रहा है और मैग्नेट के भीतर हम मैग्नेट के इन्फ्लुएंस में कोई मैग्नेटिक इन्फ्लुएंस है, उसके भी उसमें ये प्लेस किया हुआ है ये कंडक्टर जो करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो इस कंडक्टर पर एक फोर्स अप्लाई होगा तो वो फोर्स का डायरेक्शन किधर होगा, जिसको कि हम लॉरेंज फोर्स भी कहते हैं। ठीक है, तो मान लीजिए कि अगर ये सपोज करिए कि ये आप एक वायर है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है ना, तो मान लीजिए ये मैग्नेटिक फील्ड सपोज करिए कि इस डायरेक्शन में है, आप ऐसा समझिए कि नॉर्मल है, तो इस तरह से ये नॉर्थ है, ये साउथ, तो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन ये है, तो इस पर एक फोर्स काम करेगा, उसका डायरेक्शन किधर होगा। तो ये परपेंडिकुलर जो केस है ये एक स्पेशल केस है, इसमें मैक्सिमम होता है और ये जो पता ही है कि एक्चुअली इसमें क्या होता है ना, जो चार्ज पार्टिकल्स है वो सर्कुलर मोशन में होता है। तो आप अभी उसमें डिटेल में फिलहाल नहीं जाएंगे, आपको मैं सिर्फ डायरेक्शन बता रहा हूँ, आप ऐसा समझें। यहाँ क्या है कि जो राइट हैंड पाम रूल ये बताता है कि अगर मान लीजिए, ये देखिए right hand palm rule, suppose करिए आप ये जो डायरेक्शन है ये मान लीजिए कि इलेक्ट्रिक करंट के डायरेक्शन को बता रहा है, ठीक है ना, आप ऐसा समझिए, मान लीजिए कि ये है, देखिए ऐसे देखिए कि ये जो है ये बता रहा है करंट के डायरेक्शन को, और जो ये उंगलियां हैं ये बता रहा है डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड। तो जो ये पाम है, ये जो हथेली है, ये डायरेक्शन बताएगा लॉरेंज फोर्स का, जिसको कि हम FL भी कह सकते हैं, लॉरेंज फोर्स। यानी कि जो अंगूठा है वो किसका डायरेक्शन बता रहा है, करंट का। ये जो उंगलियां है वो किसका डायरेक्शन बता रही है, उंगलियां बता रही है डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड का। तो जो ये हथेली है ये किसका डायरेक्शन बताएगा, ये बताएगा लॉरेंज फोर्स का, मैग्नेटिक फोर्स का, जो फोर्स उस कंडक्टर पर लगने वाला है जिस कंडक्टर में करंट फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। क्लियर? अब आते हैं लेफ्ट hand rule क्या कहता है।
देखिए लेफ्ट hand rule कहता है कि अगर आप अपनी उंगलियों को इस तरह से करें, देखिए ये लेफ्ट हैंड एंड रूल क्या कहता है, इस तरह से कि अगर ये जो उंगलियां हैं जिसको सेंट्रल फिंगर कहते हैं, ठीक है, तो जो सेंट्रल फिंगर है अगर ये करंट के जो इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लोइंग इलेक्ट्रिक करंट जो है उसके डायरेक्शन को इंडिकेट करता है, और जो ये उंगलियां हैं फोर फिंगर, ये जो उंगली है फोर फिंगर, ये उंगली मैग्नेटिक फील्ड को इंडिकेट करता है। तो जो ये अंगूठा है ये इंडिकेट करेगा उस लॉरेंज फोर्स को जो उस करंट कैरिंग कंडक्टर में लगने वाला है, लगता है। फिर से मैं एक बार बताना चाहता हूं कि ये तीनों उंगलियां एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, ठीक है, यानी कि लंबवत है, तीनों एक दूसरे पर 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। तो अगर ये जो सेंट्रल फिंगर है, जो मिडल फिंगर है, ये फिंगर इलेक्ट्रिक करंट को डायरेक्ट करता है, इलेक्ट्रिक करंट की दिशा बतलाता है, इंडिकेट करता है इलेक्ट्रिक करंट को, और जो ये फोर फिंगर है ये मैग्नेटिक फील्ड को इंडिकेट करता है। तो जो ये अंगूठा है ये उस लॉरेंज फोर्स को इंडिकेट करेगा, उस मैग्नेटिक फोर्स को इंडिकेट करेगा जो उस करंट कैरिंग कंडक्टर में लगता है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये जो 6 रूल्स हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट्स हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स करिए और मैं आपके डाउट्स को सॉर्ट आउट करने का ट्राई my best effort करूंगा। Okay, all the best.